यूपी में उफंती नदियों के पानी ने तटबंदों को तोड़ दिया है जिससे कई गाउं का शेहरों से संपर्क टूड़ गया है पहले आने जाने के लिए पैदल या किसी वहन का इस्तिमाल होता था लेकिन बाढ़ आने के बाद अपनी जान जोखे में डाल कर ये लोग क्यूब से आना जाना कर रही है जिनके घर दो मंजिल तक हैं वो छटो पर डेरा डाले हुए हैं और जिनके पास नहीं वो सड़क पर मौसम के सितम का सामना कर रही है इस तस्वीर को देखिए ये बाढ़ खंच सिचाई विभाग के अधिकारियों की है जो नदी को मनाने के लिए पूजा अर्चना करने लगे हैं ऐसा लग रहा है कि जिस रफ्तार से नदी बढ़ रही है उसकी रफ्तार को रोकना विभाग की बसकी बात नहीं जो जरूरी विवस्ताएं बारिश का मौसम आने से पहले करनी चाहिए थी जिससे बाढ़ को रोका जा सके वो ना करके पूजा करके पानी को थ्वामने की कोशिश की जा रही है यूपी में उफंती नदीयों के पानी ने तटबंदों को तोड़ दिया है जिससे कई गाओं का शेहरों से संपर्क तूड़ गया है पहले आने जाने के लिए पैदल या किसी वहन का इस्तिमाल होता था लेकिन बार आने के बाद अपनी जान जोके में डाल कर ये लोग ट्यूब से आना जाना कर रही है जिनके घर दो मंजिल तक हैं वो छटो पर डेरा डाले हुए हैं और जिनके पास नहीं वो सड़क पर मौसम के सितम का सामना कर रही है इस तस्वीर को देखिए ये बार खंट सिचाई विभा के अधिकारियों की है जो नदी को मनाने के लिए पूजा अर्चना करने लगे है ऐसा लग रहा है कि जिस रफ्तार से नदी बढ़ रही है उसकी रफ्तार को रोकना विभाग की बसकी बात नहीं जो जरूरी विवस्ताएं बारिश का मौसम आने से पहले करनी चाहिए थी जिससे बार को रोका जा सके वो ना करके पूजा करके पानी को थमने की कोशिश की जा रही है झाल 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 झाल